नमस्कार दोस्तों, मैं सुषमा, आपका sushma ki rasoi में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए फिर से एक रेसिपी लेके आई हूँ और उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी आपको पसंद आए। और अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और कमेंट बॉक्स में मेरे को ज़रूर लिख के बताएँ कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं।
तो यहाँ मैंने लिया है साढ़े सात सौ ग्राम चिकन लिया है, जिसको अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। और यहाँ कुछ मसाले लिए हैं, एक बड़ा चम्मच जीरा लिया है, आधा चम्मच काली मिर्च, एक तेज़पत्ता, एक जावित्री, दो यहाँ मैंने सिनेमन स्टिक ली है यानी दालचीनी, चार लौंग, एक मैंने हरी इलायची ली है और एक बड़ी वाली काली इलायची। तो हम इन मसालों को यहाँ पे ड्राई रोस्ट करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। तो ड्राई रोस्ट कर लेते हैं इसको। मसाले को ड्राई रोस्ट करके पीसने से बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। तो यहाँ पे मैं लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको ड्राई रोस्ट कर लूँगी। तो यहाँ ड्राई रोस्ट कर लेंगे इसको। तो मसाला जो है ड्राई रोस्ट हो चुका है। गैस को बंद करेंगे और उसको प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ मैं प्लेट पे निकाल ले रही हूँ इसको। और इसको हमें ठंडा कर लेना है, फिर हम इसको मिक्सर के जार में पीसेंगे। तो यहाँ मसाले को मैं पीस लेती हूँ, ठंडा हो चुका है अच्छे तरीके से। तो चलिए पीस लेते हैं इसको। तो यहाँ देखिए मैंने मसाला पीस लिया है और अब इसको मैं साइड में रखती हूँ। तो यहाँ मैंने कढ़ाई चढ़ाई है गैस पे और इसमें डाल रही हूँ मैं एक बड़ा चम्मच डाल रही हूँ सरसों का तेल। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं, वैसे सरसों के तेल में बहुत बढ़िया बनता है ये चिकन। तो तेल को कर लेंगे यहाँ पे गरम। तेल गरम हो चुका है, अब जो चिकन है उसको मैं डाल दूँगी इसमें और इसको हमें फ्राई करना है यहाँ पे अच्छे से। तो यहाँ पे मैं हाई फ्लेम पे इसको फ्राई करूँगी बीच बीच में चलाते हुए। तो पहले चिकन डाल देते हैं सारा इसमें। तो मैंने फ्लेम को हाई कर दिया है और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो पहले अच्छे से मिक्स कर लें। तो यहाँ मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। अब यहाँ पे डाल रही हूँ एक बड़ा डेढ़ चम्मच यहाँ पे मैं डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसका कच्चापन भी जो है वो निकल जाए अदरक लहसुन का। तो यहाँ मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसके साथ मैं डाल रही हूँ यहाँ पे आधा चम्मच डाल रही हूँ नमक। तो नमक मैंने यहाँ डाल दिया और इसी के साथ अब मैं डालूँगी यहाँ पे chicken masala मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। तो एक चम्मच मैं यहाँ पे chicken masala भी डालूँगी। अगर आपके पास है तो आप डालें, नहीं है तो आप अवॉइड कर सकते हैं। तो एक चम्मच यहाँ पे chicken masala डाल देते हैं, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाता है। तो इसको भी एक बार मिक्स कर लेते हैं इसमें अच्छे तरीके से। और अब थोड़ी देर चिकन को भून लेंगे हाई फ्लेम पे ही। तो हाई फ्लेम पे अच्छे से चिकन को भून लेना है। तो यहाँ देखिए मैंने चिकन को भून लिया है हाई फ्लेम पे, लगभग पाँच से छः मिनट मैंने भुना है। गैस बंद करते हैं और चिकन को निकाल लेते हैं बाउल में। तो यहाँ देखिए मैंने सारा चिकन जो है बाउल में निकाल लिया है। अब करना क्या है, यहाँ पे देखिए गैस से मैंने फॉइल पेपर लगा लिया है ताकि जो हमारा गैस है, जो गैस स्टोव है वो ख़राब ना हो। तो इस तरीके से एक जाली स्टैंड ले लेंगे और अब चिकन को हमें यहाँ पे रोस्ट करना है। तो गैस की फ्लेम को मैं यहाँ पे जला लिया है और गैस की फ्लेम को हमें यहाँ पे मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको देखिए चिकन को रोस्ट करना है ताकि इसमें एक स्मोकी फ्लेवर आ जाए। तो यहाँ पे मैं इस तरीके से चिकन को देखिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे इस तरीके से रोस्ट कर लूँगी। एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बनाइए, बहुत ही बढ़िया आपका चिकन बनके तैयार होगा और एकदम तंदूरी जैसा इसका जो फ्लेवर है वो आएगा। तो इस तरीके से देखिए, इस तरीके से इसको रोस्ट कर लेंगे अच्छे से। जलाना नहीं है, बस रोस्ट करना है। देखिए इस तरीके से इसको रोस्ट करना है ताकि एक, एक इसमें स्मोकी फ्लेवर आ जाए। तो यहाँ देखिए इस तरीके से मैं निकालती जा रही हूँ और इसी तरीके से हमें यहाँ पे सारे चिकन को रोस्ट करना है। और यहाँ देखिए मैंने सारे चिकन को रोस्ट कर लिया है, बहुत बढ़िया से रोस्ट हुए हैं ये। तो इनको मैं साइड में रख देती हूँ और उसी कढ़ाई में जिसमें हमने चिकन को भुना था उसी कढ़ाई में मैं दो बड़े चम्मच और सरसों का तेल डाल रही हूँ और तेल को यहाँ पे अच्छे से गर्म करना है। तेल यहाँ पे अच्छे से गर्म हो गया है। अब यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच डाल रही हूँ यहाँ पे जीरा।
आधा यहाँ पे डाल रही हूँ सिनेमन स्टिक यानी दालचीनी। थोड़ा सा इसको भून लेते हैं। दालचीनी मैंने इसलिए इसको कूट के डाला है थोड़ा सा ताकि जो मुंह में आए तो बहुत बढ़िया फ्लेवर आए। और यहाँ पे मैंने लिया है तीन मीडियम साइज़ का प्याज लिया है जिसको स्लाइसेस में काटा है मैंने इस तरीके से, तो ये भी इसमें डाल दूंगी। और प्याज को हमें यहाँ पे अच्छे से भून लेना है, ब्राउन कर लेना है। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पे हम इस तरीके से इसको भूनते हुए बीच बीच में अच्छे से ब्राउन कर लेंगे। तो यहाँ देखिए प्याज जो है वो बढ़िया से ब्राउन हो चुके हैं और श्रिंक होके कितने कम हो गए हैं। और इसी के साथ अब यहाँ पे डाल रही हूँ मैं दो मीडियम साइज़ के टमाटर डाल रही हूँ जिसको मैंने इसे रफली चॉप कर लिया है और वो भी मैं इसमें डाल दूँगी और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लें पहले आप। और टमाटर को जल्दी गलाने के लिए यहाँ मैं डालूँगी एक चौथाई चम्मच नमक डालूँगी यहाँ पे, ताकि टमाटर जो है वो जल्दी से गल जाए। तो एक बार इसको कर लेते हैं अच्छे से मिक्स। तो यहाँ मैंने मिक्स कर लिया। अब इसको मैं ढक के पकाऊंगी ताकि जो टमाटर हैं वो जल्दी से गल जाएं। तो लो फ्लेम पे इसको अच्छे से गला लेंगे। और ये आप देख सकते हैं टमाटर जो है वो अच्छे से गल गए हैं। तो एक बार इसको अच्छे से यहाँ पे मैश कर लें। तो यहाँ मैंने टमाटर को मैश कर लिया। अब यहाँ पे डाल रही हूँ तीन हरी मिर्च जिसको मैंने बीच में से काट रखा है और अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहाँ पे। अब जो हमने रोस्ट करके चिकन रखा था वो सारा इसमें डाल दूंगी और जो उसका जूस है वो भी आपको डालना है इसमें, वो फेंकना नहीं है। तो सारी जो चीज़ हैं जूस वगैरह जो जितना भी है चिकन को जब मैं हमने इसको फ्राई किया था वो सारा आपको इसमें डालना है। और एक बार कर लेंगे इसको अच्छे से मिक्स ताकि ये मसालों में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए मिक्स कर रही हूँ और कितना बढ़िया इसमें जो है वो कलर लग रहा है देखने में। तो अच्छे से मिक्स कर लें आप। फ्लेम को मैंने अभी लो पे रखा हुआ है। और अब इसी के साथ करेंगे यहाँ पे कुछ मसाले मिक्स। तो यहाँ पे मैं आधा चम्मच कर रही हूँ हल्दी पाउडर मिक्स। इसी के साथ कर रही हूँ एक चम्मच कर रही हूँ यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर। आधा चम्मच यहाँ मिला रही हूँ मैं देगी मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। एक चम्मच मिला रही हूँ यहाँ पे धनिया पाउडर और नमक मिलाएंगे यहाँ पे स्वाद के अनुसार। और यहाँ पे जो हमने मसाला पीस के रखा था वो डालेंगे। तो एक चम्मच मैं यहाँ पे अच्छे से भर के डाल रही हूँ मसाला। तो अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से चिकन पे कोट हो जाएं। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स करना है। फ्लेम को मैंने अभी लो पे रखा हुआ है ताकि मसाले जो हैं वो जले नहीं। तो आप इस तरीके से इसको अच्छे से मिक्स कर लें। तो यहाँ मैंने मिक्स कर लिया है और अब यहाँ पे डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच यहाँ पे मैं डाल रही हूँ पानी ताकि मसाले जले नहीं। तो यहाँ पे मैं अब इसको एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब ढक के पकाएंगे जब तक जो मसाले हैं वो अच्छे से पक ना जाएं और तेल ऊपर ना आ जाए। तो आप देख सकते हैं तेल ऊपर आ गया है। एक बार फिर से इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप चाहें तो चिकन को ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको पकाऊंगी। लेकिन इससे पहले मैं यहाँ पे डाल रही हूँ, एक चम्मच डाल रही हूँ कसूरी मेथी। ये आप ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, इसको अवॉइड मत करिएगा। तो ये इसमें अच्छे से मिक्स कर लें। कसूरी मेथी का फ्लेवर इसमें बहुत बढ़िया आता है। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक गिलास पानी डाल रही हूँ। मैं मैं यहाँ पे थोड़ा सा मीडियम कंसिस्टेंसी वाला ग्रेवी वाला यहाँ पे चिकन बना रही हूँ। तो आप पानी डालें या ना डालें आपके ऊपर वो डिपेंड करता है। आप चाहें तो इसको वैसे भी खा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा ग्रेवी वाला बना रही हूँ। तो यहाँ पे एक गिलास मैं पानी डाल चुकी हूँ और अब इसको ढक के इसका बॉयल आने तक इसका इंतज़ार करेंगे। तो ये देखिए आप देख सकते हैं बॉयल आ चुका है। तो दो मिनट इसको लो फ्लेम पे और पका लेंगे। दो मिनट हो चुका है और यहाँ पे देखिए हमारा रोस्ट मसाला चिकन तैयार है बनके। तो यहाँ बारीक कटा हरा धनिया डाल देती हूँ मैं और एक बार इसको दोबारा से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे चिकन हमारा बनके तैयार है और चलिए इसको अब सर्व करते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया ये देखने में लग रहा है, खाने में उतना ही टेस्टी है और रोस्ट करके बनाया है तो इसका फ्लेवर में और ज़्यादा चार चांद लगने वाले हैं। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर बना के ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। आप इसकी ग्रेवी देख सकते हैं कितनी बढ़िया लग रही है देखने में। तो यहाँ देखिए मैंने इसको सर्व कर लिया है और अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। Thank you.